नवश्कार, हमने पिछले वीडियो में डिस्कस किया था कि diabetes क्या है, glucose क्या है और glucose और diabetes का क्या सम्बंध है और ये glucose हमारे शरीर में कहां से आता है आज हम डिस्कस करेंगे कि वो कौन से खाने हैं जो हमारे शरीर में जाके जल्दी से glucose में परिवर्थित हो जाते हैं अब कुछ खाने ऐसे हैं जो जल्दी से परिवर्थित हो जाते हैं और कुछ खाने ऐसे हैं जो थोड़ा समय लगाते हैं तो जो खाने जल्दी से परिवर्तित हो जाते हैं, उनमें एक न्यूट्रियन पाया जाता है, जिसे कहते हैं कार्बो हाइड्रेट. तो जिस खाने में कार्बो हाइड्रेट की मात्रा जैदा होती है, वो खाना जल्दी से परिवर्तित हो जाता है. जैसे कि चीनी, चावल, आली और इन से बनी हुई बहुत सारी और भी चीज़े तो जब आपकी शुगर की मातरा जैदा बढ़ने लगती है तो आपको डॉक्टर साब कहते हैं कि तुम चीनी चावल खाने बंद कर दो आलू खाना कम कर दो तो वो क्यों कहते हैं उसका यही कारण है कि उन चीज़ों में कार्भो हाइडरेट काफी मातर में पाय जाता है और वो जल्दी से शरीर में जाके ग्लूकोस में बता जाता है तो आज मैं आपको प्राक्टिकल पार्ट पताना चाहूंगी कि अगर आप मेरे पास आएं और मैं आपको कहूं कि आप खाने में लंच में या डिनर में 60 ग्राम कर्भो हाइडरेट खा सकते हैं तो वो 60 ग्राम कर्भो हाइडरेट आप खाने में कैसे चूज करेंगे और कंपैरेजन के लिए मैं आपको दिखाऊंगी चावल, चीनी, दाल, सबजी, रोटी और आप ऐसा नहीं है कि चावल चीनी खा नहीं सकते या आलू खा नहीं सकते आप खा सकते हैं पर अगर मैं आपको बताओं उनमें कितनी मात्रा है तो आपको उसी हिसाब से चूज करना पड़ेगा कि आप कितनी क्वांटिटी में वो ख खा सकते हैं और क्योंकि उनमें कार्बोहाइडरेट जयादा रहता है तो मुम्किन है कि वो आप बहुत थोड़ी क्वांटिटी में खा पाएं और उससे आपका पेटना भरें इसलिए आज के प्रैक्टिकल सॉलूशन में पता करते हैं कि आप कितना खा सकते हैं डेसिजन आपने लेना है तो मैं अभी आपको दिखाती हूँ प्रैक्टिकल पार्ट में